चलिए अब सेशन स्टार्ट करते हैं और सेशन MODERN HISTORY का चलेगा। और MODERN HISTORY में खास करके आज हम लोग पढ़ेंगे, सबसे पहले यूरोपीय आगमन देखेंगे। चूँकि 1707 में जब औरंगजेब की मृत्यु होती है और उससे पहले से ही ऐसे विदेशी आक्रमणकारी तो बहुत पहले से आ रहे थे, मध्यकाल से पहले से भी, लेकिन जो अंग्रेज लोग आए, जो भारत में यूरोपीय व्यापार का जो प्रारंभ हुआ है वो आपका कब से हुआ है, तो ये याद रखिएगा। तो सबसे पहले पुर्तगाली, पुर्तगाल के ही थे वास्को डी गामा, वो आए थे। यूरोपीय इतिहास में भी हमने भौगोलिक खोज में आपको बताया था, आप देखिएगा कंटेंट में सारा विश्व इतिहास के सारे टॉपिक को हमने पढ़ाया है, वो आपका पीडीएफ और साथ साथ वीडियो लेक्चर भी आपके कंटेंट में विश्व इतिहास में होगा। जो लोग एस टेट वाले हैं तो वो जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। जो लोग एस टेट का तैयारी कर रहे हैं तो जो भी विश्व इतिहास है, मिडेवल है, मॉडर्न है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, उसको जरूर देखिए। जो भी आपका सब्जेक्ट है उसको जरूर देखिएगा। बाद बाकी जो वन टू फाइव है वो थ्रोली एक बार पूरा MODERN HISTORY तो अच्छे से पढ़ना ही है, और थ्रोली एक एक क्लास में मैं एनिशियंट और मिडेवल कंप्लीट करा दूंगा। तो मतलब दो तीन क्लास में आपका हिस्ट्री कंप्लीट ही समझ, समझा जाए, जो कि आपका थ्योरी पोर्शन हो जाएगा। बाद बाकी जो आपका जो पोर्शन होगा वो ऑब्जेक्टिव सेशन का होगा, वो आपको नेक्स्ट वीक से ऑब्जेक्टिव सेशन ही लूंगा। उसके बाद सेट प्रैक्टिस हम लोग बहुत ज़्यादा करेंगे, ठीक है। तो उससे क्या होगा, जो थ्योरी हमारे पास नॉलेज रहेगा तो हम लोग को ऑब्जेक्टिव सेट बनाने में थोड़ा मजा आएगा, ठीक है। अभी रटने वाली बात हो जाएगी। चलिए अब यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे कि यूरोपीय आगमन, यूरोपीय में यूरोप महादेश से सबसे पहले कौन आए, तो सबसे पहले जो विदेशी यहाँ पर आए हैं उसमें प्राचीन काल से ही ऐसे भारत में विदेशी आते थे और व्यापार करके जाते थे। लेकिन बीच में जब चौदह सौ तिरपन में कस्तितुनिया का पतन हो जाता है तो मध्य एशियाई देश से होते हुए उनको आने से बाधित कर दिया जाता है यूरोपीय लोगों को, ठीक है। तो वो दूसरा रास्ता खोजने लगते हैं। तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत की खोज करता है। वह पुर्तगाल का था, नाविक था, और वह निकलता है खोज करने के लिए। उससे पहले भी चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में कोलंबस निकला था भारत की ही खोज करने के लिए, लेकिन वह कहाँ पहुंच गया, तो वह अमेरिका पहुंच गया, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका। और आगे चल करके उस लास्ट तक वह नहीं माना था कि उसने इंडिया की खोज नहीं किया, इसलिए वहां की जो जनजाति लोग हैं उसको रेड इंडियन भी कहा जाता है, ठीक है। तो वास्को डी गामा और कोलंबस के बारे में आपको पूछा जा सकता है। तो कोलंबस चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में जो स्पेन निवासी था उसने अमेरिका की खोज की थी, नई दुनिया।
लेकिन भारत की खोज किसने किया था? वास्को डिगामा ने किया था। तो ये यहाँ से लाइन क्लियर हो गया आपका। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ, भारत में यूरोपीय, यूरोप से विदेशी का आगमन प्राचीन काल से ही हो रहा था और यहाँ के व्यापारिक संपदा से आकर्षित होकर के समय समय पर अनेक यूरोपीय जातियों का आगमन होता रहा है। ठीक है, तो ये एकदम याद रखिएगा। और पंद्रहवीं शताब्दी में भी आ, कुछ भौगोलिक खोजों ने जब संसार को विभिन्न देशों में अपना संपर्क स्थापित किया तो इस प्रयास के अंतर्गत कोलंबस जो स्पेन का वासी था उसने अमेरिका की खोज की थी और वहीं 17 मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डिगामा भारत के पश्चिमी तट स्थित बंदरगाह कालीकट पहुंचा था। ठीक है, तो और पहुंच करके उसने भारत की समुद्री मार्ग की खोज की थी। भारत की खोज का कहना यह उचित नहीं है, भारत के समुद्री मार्ग की खोज इसने किया था। भारत पहले से भी था, ऐसा नहीं था कि भारत कोई नया देश बना था, भारत पहले से ही था बस। और ये लोग को पहले से भी पता था कि भारत है, लेकिन समुद्री मार्ग के माध्यम से ये नहीं पता था कि समुद्र के रास्ते से कैसे भारत पहुंचा जाए। तो समुद्र के रास्ते से पहुंचा गया सर्वप्रथम किसके द्वारा? तो वास्को डिगामा के द्वारा। कहाँ का था? तो पुर्तगाल का था। अब एस्टेट का 2019 का ऑनलाइन पेपर हम कहाँ से करवाएं? जब करवाए थे एस्टेट में तो बहुत समय हो गया। जो करवा रहे वो कीजिए ना शांति से, ठीक है। दो सब्जेक्ट का पूछा है तो दो सब्जेक्ट पढ़ के जाइए, एक पूछा है तो एक पढ़िए, आप लोग को ही पता है। और आप लोग को जब पता नहीं तो हमको कहाँ से पता होगा, ठीक है। आप लोग एग्जाम दिए हैं स्टेट का। चलिए अब आते हैं यहाँ पर। हाँ, ये था कि पहले बार में जब हुआ था तो कंबाइंड रूप से ही सभी सब्जेक्ट के पूछ दिए गए थे। दोबारा जब हुआ था क्लास के बाद टेस्ट ये सब डाला हुआ है आपका, ठीक है। MODERN HISTORY में ये सब आपको मिल जाएगा, ये सब मिल जाएगा आपको, ठीक है। और जो अभी फिलहाल हमारा जो कंप्लीट टेस्ट है वो बन रहा है, तो कंप्लीट टेस्ट पे हम लोग फोकस करेंगे। और पार्ट टेस्ट थोड़ा टाइम के अभाव में मैं डाल नहीं पा रहा हूँ, सब कुछ बना हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा मैं सोच रहा था एक तारीख से गर्मी छुट्टी हो जाता तो ज़्यादा बेहतर होता, लेकिन देखिए अब विभागीय है तो विभाग में अब कब छुट्टी देता है, सात तारीख से तो निश्चित तौर पे छुट्टी हो जाएगा, ठीक है। तो आगे हम लोग देखते हैं। चलिए अब आते हैं चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डिगामा कहाँ पहुंचा? तो केरल के कालीकट पे, ठीक है। और भारत की समुद्री मार्ग की खोज हो गई। पुर्तगालियों का भारत में आगमन का मुख्य उद्देश्य क्या था? काली मिर्च और गरम मसाले का व्यापार करना। जो पुर्तगाली आए थे तो उनका मेन उद्देश्य क्या था आपका? यहाँ पर काली मिर्च का, काली मिर्च समझ ही रहे हैं, मरीच जिसको बोलते हैं हम लोग, काली मिर्च और गरम मसाला, ठीक है, इसका व्यापार पर एकाधिकार करना ही इनका उद्देश्य था। हाँ, अलग अलग जिला में अलग अलग छुट्टी का डेट है, देख लेते हैं जैसा होगा, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। सेट तो इतना करवा देंगे कि आप लोग को एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए 1509 ईस्वी में पुर्तगाल के ही गवर्नर अल्बुकर्क भारत आए और उसने 1510 में गोवा पर अधिकार कर लिया और उसको ही पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो अगर पूछेगा कि पुर्तगाली जो है गवर्नर, या पूछेगा कि पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन थे, तो याद रखिएगा वो थे आपके अल्बुकर्क। ये पूछ सकता है, पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने ही वास्तविक रूप से भारत में गोवा पे अधिकार किया था और इसको ही पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक भारत में माना जाता है। लेकिन भारत में ज्यादा दिन तक पुर्तगाली नहीं रह पाते हैं। पुर्तगालियों के भारत आगमन से भारत में तंबाकू की खेती, अगर पूछेगा कि भारत में तंबाकू की खेती की शुरुआत किसने करवाई थी, तो पुर्तगाली ने, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, पुर्तगालियों ने ही भारत में तंबाकू की खेती का स्टार्ट करवाया था। जहाज निर्माण और प्रिंटिंग प्रेस का जो सूत्रपात हुआ है 1556 ईस्वी में, वो सब में पुर्तगालियों का ही then है, पुर्तगालियों का ही then है आपका तंबाकू की खेती, जहाज का निर्माण एवं प्रिंटिंग प्रेस की सूत्रपात, ठीक है। अब देखिए पुर्तगालियों के पतन के क्या कारण बने, पुर्तगाली क्यों लंबा समय तक व्यापार नहीं कर पाए। तो पहला था धार्मिक असहिष्णुता, वो बस ईसाई धर्म को ही मानते थे, अन्य धर्म को नीचा दिखाते थे। अल्बुकर्क के आने के बाद जो बाद में जो आए उत्तराधिकारी वो अयोग्य थे। उसके बाद डच और अंग्रेज शक्तियों का विरोध करते थे, बर्बरतापूर्वक समुद्री लूटमार की नीति का पालन करते थे, जिस कारण से इनके दुश्मन बहुत ज्यादा हो गए, ठीक है। और फिर आगे चल करके इनको यहां से छोड़ करके जाना पड़ा पुर्तगाली, ठीक है। और आने वाले जो भी आए तो उसको यहाँ के राजाओं ने भी समर्थन दे दिया था, सपोर्ट किया था। अब आ जाते हैं पुर्तगाली के बाद कौन आए, तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो पुर्तगाली के बाद भारत में आने वाले थे हॉलैंड के, यानी डच जिसको कहा जाता है। डच लोग हॉलैंड के निवासी थे और दक्षिण पूर्व एशिया में मसालों में सीधा प्रवेश करना चाहते थे। और भारत में डच ईस्ट इंडिया कंपनी, ऐसे पूछेगा ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो 1600 ईस्वी में। और भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटेन का था वो 1608 में आया था। लेकिन अगर पूछे डच ईस्ट इंडिया कंपनी, देखिए सब में देश का नाम है Dutch, Dutch East India company पूछे तब आपको बोलना है 1602 ईस्वी में स्थापना हुई, ठीक है। तो भारत में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, तो हाँ बिल्कुल सही बोले, गोलकी को ही कहा जाता है। चलिए, गोलकी मरीच भी गांव देहात में लोग बोलते हैं, हाँ उसको काला मिर्च कहा जाता है। चलिए, आप लोग ज़्यादा जानकार हैं, थोड़ा सा सुन लेते हैं, आप लोग सुन लीजिए, उसके बाद फिर अपना जो भी थीसिस देना है हमको सुना दीजिएगा। आप लोग की भी जानकारी मुझे होनी चाहिए, क्योंकि तरह तरह के भांति भांति के लोग हैं आप पूरे इस मतलब ग्रुप में, और सबके पास अपना अपना जो सामाजिक स्ट्रक्चर है और वहाँ का एक अलग अपना अपना भाषा है, ठीक है। तो आपसे ही हम लोग सीखेंगे। वैसे भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक कौन था? कार्नेलिस द हस्तमान। ये भी पूछ सकता है कि प्रथम डच यात्री कौन था जो भारत पहुंचा था, भारत आया था, प्रथम डच नागरिक, तो उनका नाम था Cornelis de Hastman, Cornelis de Hastman, ठीक है। ये याद रखिएगा, डच नागरिक जो प्रथम था वो कौन था? कार्नेलिस द हस्तमान, ठीक है। 1602 ईस्वी में United East India Company of the Netherland की स्थापना हुई और डचों ने दक्षिण पूर्व एशिया में पुर्तगालियों को बाहर कर दिया। तो पुर्तगाली को बाहर करने में किसका योगदान रहा? तो डचों का। कहाँ के वासी थे डच? तो हॉलैंड के थे, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी में भारत में किए जाने वाले मसालों पर केवल और केवल किसका अधिकार था? तो डच का। तो ये लोग यहाँ पे जब पहली बार वास्को डी गामा आया था और यहाँ से मिर्च जो भी गरम मसाला ले गया था तो उसको साठ गुना फायदा हुआ था, साठ गुना। और उसी को देखते हुए आसपास जो भी यूरोपीय देश थे, पुर्तगाल के, स्पेन के, डच, नीदरलैंड, हॉलैंड जो भी थे, वो लोग जाने और वो लोग व्यापार करने के लिए भारत पहुंचने लगे, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी बात है कि बहुत ज्यादा इनको, और जो यवन प्रिय भी, जैसे काली मिर्च थी तो यवन प्रिय यूनान में बहुत ज्यादा लोग उसको पसंद करते थे, ठीक है। किसको? तो काली मिर्च को। और वो काली मिर्च का एकमात्र उत्पादक देश दक्षिण पूर्वी एशियाई देश ही है, जैसे भारत हो गया या जो भी आसपास के देश हैं, थाईलैंड, इंडोनेशिया या जो भी है, तो जो भी दक्षिण पूर्वी दिशा में जो भी देश हैं वही सब काले जो भी मसाले हैं या काली मिर्च है ये सब की उत्पादन करता है। तो यहीं पे वो लोग आए थे व्यापार करने के लिए मेन रूप से, तो मसालों का ही, क्योंकि वहाँ के बाजार में यहाँ की मसाला बहुत उच्च कीमत पे बिकता था और यहाँ सस्ते में उनको अवेलेबल हो जाता था, जिससे फायदा उनको ज़्यादा होता था, ठीक है। अब देखिए डचों की प्रमुख जो व्यापारिक कोठियां बनी तो 1605 में सर्वप्रथम उन्होंने मछलीपट्टनम में बनाया, फिर पुलीकट में बनाया, सूरत में बनाया। तो केवल पहला याद रखिएगा, तो डचों की पहली कोठी याद रखिए कहाँ बना? मछलीपट्टनम में, मछलीपट्टनम में, ठीक है। कहाँ पे बना? तो मछलीपट्टनम में। और ये लोग मुख्य रूप से नील हो गया, कच्चे रेशा हो गया, रेशम, सीसा और अफीम का व्यापार भारत से करते थे, ठीक है। अफीम का व्यापार ये लोग चाइना के साथ करते थे बहुत ज्यादा, कच्चे रेशा जो रेशम है, फिर आपका नील हो गया, तो ये सब व्यापार डच लोग भारतीय किसानों के द्वारा या जो भी भारतीयों से करते थे। तो ये याद रखना है आपको। डच के पतन के क्या कारण हुए, अब देखिए बेदरा का युद्ध हुआ सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में और ये अंग्रेजों और डचों के बीच लड़ा गया। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि बेदरा का युद्ध किनके बीच में हुआ, तो बेदरा का जो युद्ध हुआ था वो सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में बेदरा का युद्ध अंग्रेज और डचों के बीच लड़ा गया था, जिसमें जो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था, तो रॉबर्ट क्लाइव ने किया था और डच बुरी तरीका से इसमें पराजित हो गए थे, ठीक है। क्योंकि डचों की जो नौशक्ति जो थी, नौसेना नाविक, वो कमजोर थी, जिस कारण से अंग्रेज लोग जीत गए। और ये लोग मसाला के द्वीप अन्य जो था इंडोनेशिया वगैरह अन्य जो भी है उस पर ज्यादा विशेष ध्यान दे रखे थे और इनकी आर्थिक स्थिति भी उतनी अच्छी नहीं थी और डचों को समर्थन करने वाला वहां की सरकार नहीं थी। जबकि जब ब्रिटेन आए तो ब्रिटेन को वहां की महारानी जो था या वहां का जो राजघराना था, ठीक है, राजमुकुट, वो यहाँ पे क्राउन यहाँ पे मदद करता था। अगर किसी के साथ युद्ध हुआ तो वो अपनी सेना भेज देता था, ठीक है, जिस कारण से अंग्रेजों को जो व्यापार करने में सहूलियत हुई। तो चूंकि अंग्रेजों के पास क्या था कि वहां के राजतंत्र का सपोर्ट था, समर्थन था, वहां की सेना यहाँ पे कंपनी के लिए आ जाती थी लड़ने के लिए। लेकिन इन लोग के साथ वैसी बात नहीं थी, ये लोग बिल्कुल केवल कंपनी थे और वहां का राजतंत्र इनको उतना सपोर्ट नहीं करता था जितना अंग्रेजों को किया जाता था, ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है। तो जिस कारण से अंग्रेजों के साथ जब युद्ध होता है डचों का, तो डच हार जाते हैं, ये याद रखिएगा। अब आ जाएंगे अंग्रेज लोग, ठीक है, सबसे लास्ट में फ्रांस आएगा, फ्रेंच लोग, लेकिन अब आ जाएंगे आपके अंग्रेज लोग। भारत में अंग्रेजों का आगमन, ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना यूरोप में यानी इंग्लैंड में कब हुई थी, तो सोलह सौ ईस्वी में हुई। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा। अब एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर क्लास चालू नहीं है क्या, अब क्या जवाब दें उनको। सबको इकट्ठे नोटिफिकेशन जाता है, ठीक है, मैसेज नहीं जाता फिर भी तो लाइव क्लासेज में दिखता होगा लाइव सेशन पे क्लिक करने पर।
चलिए, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? अगर स्थापना पूछे ईस्ट इंडिया कंपनी का तो आपको बोलना है सोलह सौ ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो सोलह सौ ईस्वी में। और देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत का पहुंचा था, ठीक है, तो देखिए वो है 1608 ईस्वी में कंपनी ने कैप्टन हॉकिंस को मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजा। तो किसके दरबार में कैप्टन हॉकिंस आया था? ये क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण है। मुगल बादशाह का नाम आप ऐसे भी याद करके रखते होंगे, Bhajsha, B for Babur, H for Humayun, A for Akbar, J for Jahangir, S H for Shahjahan और ए फॉर औरंगजेब। ये क्वेश्चन मुझसे इंटरव्यू के दौरान भी पूछा गया था कि सिलसिलेवार ढंग से आप मुगल बादशाह के नाम बताइए, ठीक है। तो B H A J S H A, ठीक है। तो जहांगीर का ही नाम था सलीम भी। सलीम और अनारकली की कहानी आप लोग जानते होंगे। तो यही जहांगीर है जिसके दरबार में कैप्टन हॉकिंस आया था। और ये क्वेश्चन केबीसी में भी पूछा था कि जो हॉकिंस आया था किस जहाज से आया था, उस जहाज का क्या नाम था? तो उस जहाज का नाम था हेक्टर। ये कौन बनेगा करोड़पति में एक बार पूछा जा चुका है। तो जो कैप्टन हॉकिंस जो था वो हेक्टर नामक जहाज से किसके दरबार में आया था? मतलब उस समय यहाँ पे मुगल सत्ता चल रहा था तो जहांगीर का, ठीक है, भारत पहुंचा था 1615 ईस्वी में। सर थॉमस रो, याद रखिएगा 1615 ईस्वी में सर थॉमस रो को भेजा। इन्होंने भारत में व्यापारिक कोठी खोलने की अनुमति गुजरात के सूबेदार खुर्रम, ठीक है, से प्राप्त की। तो उस समय गुजरात का सूबेदार कौन था? खुर्रम, ठीक है। तो उससे इन्होंने जो थॉमस रो थे 1615 में आए, तो उन्होंने वहां पे गुजरात में व्यापारिक कोठी खोलने का आदेश लिया था। अब आ जाते हैं, जहांगीर ने 1613 ईस्वी में अंग्रेजों को सूरत में कारखाना खोलने की अनुमति दी। अगर पूछेगा कि अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपनी कारखाना कहाँ खोली तो सूरत में। अंग्रेज राजदूत सर थॉमस रो 1615 ईस्वी में जहांगीर के शासनकाल में ही आए थे और अंग्रेजों द्वारा बंगाल से निर्यात की जाने वाली प्रमुख वस्तुएं रेशम, सूती वस्त्र और नील ही थी। याद रखिए, नील और रेशम वस्त्र, रेशमी वस्त्र, सूती वस्त्र, रेशमी सूती वस्त्र और नील का ही व्यापार ये लोग शुरुआत में करते थे अंग्रेज लोग।
चलिए अब आते हैं अंग्रेजों की व्यापारिक कोठियां कब कहां बनी। तो पहला बस याद रखिएगा 1608 ईस्वी में सूरत में, बाद में की याद कीजिए नहीं कीजिए कोई बात नहीं। दूसरा मछलीपट्टनम में, तीसरा मद्रास में, चौथा हुगली में। 1661 ईस्वी में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाल की राजकुमारी किससे हो गया था? तो कैथरीन मेयो से। और जिसमें क्या हुआ कि चार्ल्स को, जो इंग्लैंड के सम्राट थे चार्ल्स द्वितीय, उनको मुंबई दहेज में प्राप्त हो गया। क्या दिक्कत था, दूसरा का चीज दूसरे को दान दे दो, ठीक है। तो मुंबई दहेज में मिल गया अब इनको। और ये भी क्या किए कि कंपनी को 10 पाउंड की किराया पे, वार्षिक किराए पर दे दिया। जो चार्ल्स द्वितीय थे ब्रिटेन के महाराजा, उन्होंने क्या किया कि जो मुंबई उनको दहेज में मिला था उसको 10 पाउंड में ही किसको दे दिया, कंपनी को दे दिया। अब सोच सकते हैं उस समय पाउंड का क्या महत्व था। चलिए तो समझ में आ गया, पूरा मुंबई ही दहेज में मिल गया है। अब आ जाते हैं फ्रांसीसी। सबसे अंतिम में कौन आए? फ्रांसीसी आए। फिर से एक बार, सबसे पहले आए पुर्तगाली, 2 नंबर पे आए डच, 3 नंबर पे आए अंग्रेज, 4 नंबर पे आएंगे फ्रांस के फ्रेंच, ठीक है, ये याद रखिएगा। फ्रांसीसियों की पहली कोठी फ्रैंको केरो द्वारा सूरत में 1688 ईस्वी में स्थापित की गई और दूसरी व्यापारिक कोठी सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में मछलीपट्टनम में। तो पहली कोठी ही पूछेगा, तो फ्रांसीसियों की पहली कोठी भी मछलीपट्टनम, सॉरी कहाँ पे था, पहली कोठी सूरत में, और अंग्रेजों की भी पहली कोठी सूरत में ही है। केवल आपका जो पहला था उसका था मछलीपट्टनम में। कौन था पहला? तो पुर्तगाल, ठीक है। अब आते हैं, अब कर्नाटक युद्ध होगा फ्रांसीसी और अंग्रेज के बीच में। प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ 1746 से 48 के बीच में। यह युद्ध फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच लड़ा गया, जिसमें दोनों के बीच संधि हुई और फ्रांसीसियों ने मद्रास को अंग्रेजों को वापस कर दिया, ठीक है। तो पहला कर्नाटक जो युद्ध हुआ अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में, तो युद्ध बराबरी का था, इसे हार थोड़ा बहुत फ्रांसीसियों को ही हुआ था, ठीक है। तो मद्रास जो जीत लिया था उससे पहले, वो अंग्रेजों को वापस देना पड़ा। द्वितीय कर्नाटक युद्ध देखिए सत्रह सौ उनचास से चौवन में हुआ। इस युद्ध के दौरान चौवन में नए फ्रांसीसी गवर्नर गॉडह्यू डुप्ले की जगह लाया गया, गॉडह्यू को डुप्ले की जगह लाया गया और इसके तहत सत्रह सौ पचहत्तर में पांडिचेरी की संधि हुई। फिर तृतीय कर्नाटक युद्ध, इस युद्ध में फ्रांसीसी बुरी तरीका से परास्त हो गए और सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में चंद्रनगर को छोड़ करके शेष प्रदेश फ्रांसीसी ने अंग्रेजों को दे दिया और पेरिस की संधि से इस युद्ध का विराम हो गई। तो अगर पूछेगा कि किस संधि के तहत फ्रांस, फ्रेंच, फ्रांस और जो फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच में युद्ध का विराम हुआ था, तो वह था पेरिस की संधि। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, याद रखिएगा। किस संधि के तहत दोनों के बीच में समझौता हुआ था, फ्रेंच और इंग्लैंड के बीच में, अंग्रेज और फ्रेंच के बीच में, तो पेरिस की संधि, ये याद रखिएगा। अब देखिए एक तरफ इधर देखिए बंगाल के भी जो शासक उस समय अलग-अलग बने, जो कि प्रांतीय शासक के रूप में, क्योंकि उधर जब मुगल सत्ता कमजोर हुआ तो धीरे-धीरे प्रांतीय शासक मजबूती स्थिति में आते हैं और इसी दरमियान जो है बंगाल के शासक के रूप में सबसे पहले मुर्शिद कुली खां थे सत्रह सौ तेरह से सत्ताईस, सुजाउद्दीन, ये सब पूछेगा नहीं, बस ये एक बार, अलवर्दी खां जिसने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खी से किया था, अगर उनको रखिएगा तो शहद देगी प्यार से और नहीं तो काट के मार खाएगी, ठीक है। तो ये बात अलवर्दी खां ने ही बोला था अंग्रेजों के लिए। फिर सिराजुद्दौला आया तो सत्रह सौ सत्तावन में आप जानते ही क्या हुआ सिराजुद्दौला के साथ, ठीक है। मीर कासिम जो इसका सेना नायक था उसने यहाँ पे धोखा दिया। फिर मीर जाफर को बनाया गया, सॉरी मीर जाफर था इसका सेना नायक मीर जाफर, और मीर जाफर का ही दामाद था मीर कासिम। फिर इससे भी नहीं, ये अंग्रेजों के जो हित था उसको पूर्ति नहीं कर सका, चूंकि वह उसकी मनोकामना बढ़ते जा रही थी अंग्रेजों की, तो वह पूर्ति नहीं कर सका। तो मीर जाफर को हटा के मीर कासिम को बनाया गया। तो मीर कासिम के साथ फिर आपको पता होगा कि युद्ध होता है, फिर इलाहाबाद की संधि होती है, फिर बनता है मीर जाफर, मीर जाफर सत्रह सौ तिरसठ से सत्रह सौ पैंसठ, फिर निजामुद्दौला बनते हैं, रऊफुद्दीन, मुबारक उद्दौला। ये सब पूछता नहीं है, बस एक बार लिखा हुआ है देख लीजिएगा, ये सब कभी नहीं पूछा ना पूछेगा, बस जिसके बारे में पूछेगा वो हम बता दें। बंगाल का नवाब अलवर्दी खान ने अंग्रेजों की तुलना किससे की थी? मधुमक्खी से। तो ये पूछ सकता है किसने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खी से किया था, तो अलवर्दी खान ने किया था। और कहा था उन्होंने कि उन्हें छेड़ा ना जाए तो शहद देगी, अगर छेड़ा जाए तो काट काट करके मार डालेगी।
हाँ, मीर जाफर दो बार शासन किया, ठीक है, क्योंकि पहले उसके अंग्रेजों की जो मनोभाव था, जो उसकी इच्छा थी उसको पूर्ति नहीं कर सका, तो अंग्रेजों ने मीर कासिम को बना दिया था। फिर मीर कासिम के साथ जब युद्ध होता है तो अंग्रेजों ने मीर जाफर को बना दिया। आप सोचेंगे कि अंग्रेज खुद क्यों नहीं करते थे, तो उनको पता था अगर खुद करेंगे तो वो और भी नहीं कर पाते, क्योंकि ना ही उनको यहाँ की लैंग्वेज समझ में आती थी, ना ही वो शासन प्रशासन को समझ पाए थे। तब तक भारत को अच्छे से उन्होंने समझा नहीं था, इसीलिए उनकी मजबूरी थी तो एक मुखौटा सामने रखना, नहीं तो यहाँ पर जन विद्रोह हो जाता और वहाँ पे उनकी संख्या बहुत कम थी अंग्रेजों की, तो वो ज़्यादा दिन टिक नहीं पाते और ये बात वो भली भांति जान रहे थे, इसीलिए यहीं के लोगों को मुखौटा रख के वो शासन कर रहे थे और दीवानी व्यवस्था के तहत जो मेन इनकम था वो ले रहे थे। तो सबसे बढ़िया बात तो ये हो गया नहीं कि फंसने का भी काम नहीं है, प्रशासन को भी देखना नहीं है और जो इनकम है वो भी ले लेना है दीवानी व्यवस्था चूंकि इनके पास है। और यही कारण था कि आगे चल करके विद्रोह बहुत ज्यादा हुआ। अब देखिए एक घटना बीच में जो घटित हुई थी, अंग्रेज, देखिए ये बात केवल अंग्रेज ही लोग जो अंग्रेज इतिहासकार हैं वही बताते हैं कि भारत को या सिराजुद्दौला को यहाँ पर अंग्रेजों ने क्यों मतलब मारा था या भगाया था। तो अपने पक्ष को मजबूत करते हुए अंग्रेज इतिहासकार बोलते हैं कि सिराजुद्दौला ने एक बहुत गलत काम कर दिया था। क्या काम कर दिया था? तो ब्लैक हॉल की घटना, ठीक है। लेकिन ये अपने आप को बचाने के लिए बोलते हैं, वो कहीं भी अपने आप को गलत नहीं ठहराते हैं। अंग्रेज इतिहासकार अपने अंग्रेजी हुकूमत को कहीं भी गलत ठहराते नहीं है। जबकि यह घटना होने के पीछे भी कारण था, चूंकि अलवर्दी खां जो था, ठीक है, उसी ने जो व्यापार के लिए एक पत्र दे दिया था, व्यापार करने की छूट है। तो वो पत्र क्या होता था, जो जिसको मिला था वो तो करते ही थे, साथ साथ जो भी आता था उस पत्र का यूज करके व्यापार करता था और टैक्स नहीं देते थे। मुगल जो भी बंगाल के नवाब थे उनको टैक्स नहीं मिलता था, जिससे उनकी कह सकते हैं कि कर बहुत कम वसूली हो रहा था सिराजुद्दौला के समय में। तो उसने वही कर को फिर से लागू कर दिया और इसके एवज में ये लोग अपने मन से किला को बंद करने लगे थे, कलकत्ता में फोर्ट को बनाने लगे, तो उसका विरोध किया था सिराजुद्दौला ने। और फिर वहीं पे एक घटना घटित होती, ब्लैक हॉल की घटना, 20 जून 1756। कहा जाता है कि 146 अंग्रेज बंदियों को, जिसमें स्त्रियां बच्चे भी शामिल थे, को 18 फीट लंबे और 14 इंच चौड़े कमरे में बंद कर दिया गया और 20 जून 1756 की रात को बंद करने के बाद 23 जून को प्रातः कोठरी खोला गया, जिसमें मात्र 23 लोग ही जीवित पाए गए। और यह घटना नवाब सिराजुद्दौला के समय घटित हुई थी और इसी के कारण जो है अंग्रेजों ने बदला लिया और सिराजुद्दौला को यहाँ से काम तमाम किया, ठीक है, बंगाल से। जो भी हो, तो बंगाल बिहार उड़ीसा को मिला करके अगर पूछेगा कि बंगाल बिहार उड़ीसा को मिलाकर बंगाल प्रांत की स्थापना कब की गई थी, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो 1733 ईस्वी में। बंगाल बिहार और उड़ीसा को मिलाकर बंगाल प्रांत की स्थापना 1733 ईस्वी में की गई थी। स्मार्ट थे सर अंग्रेज, अंग्रेज बिल्कुल स्मार्ट थे, नहीं रहते तो 200 वर्ष तक शासन कैसे करते। देखिए वो स्मार्ट थे, उससे कहीं ज्यादा हम लोग बेवकूफ थे। वैसा रहता तो बाद में भी कर लेते ना, इतने ही स्मार्ट थे तो फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में भागना क्यों पड़ा उन्हें? हाँ, तब तक हम लोग समझदार नहीं थे। हम लोग को चूंकि एक गया, एक शोषणकारी गया, दूसरा आया तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था। चूंकि मुगल बादशाह थे वो भी तरह तरह के फरमान जारी करते थे, औरंगजेब ऐसे ही सब हिंदू को मुस्लिम बनाने में लगा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर देखने को मिला था, तो वो तो खुद जो है इस्लाम को कट्टर समर्थक था, तो जनता तो ऐसे भी परेशान थी ही, ठीक है। तो एक शासक गया दूसरा आ गया, तो जनता को विशेष यहाँ पे प्रभाव उस समय तक नहीं पड़ा था। लेकिन जब मुगल बादशाह से भी कई गुना ज्यादा ये लोग शोषण करने लगे, तब जाकर के लगा कि नहीं अब इसका विरोध करना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी के युद्ध में लॉर्ड क्लाइव ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हरा करके भारत में अंग्रेजी शासन की नींव डाली। अगर पूछेगा कि भारत में अंग्रेजी शासन की नींव किसने डाली थी, तो याद रखिएगा रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी के युद्ध में, ठीक है, अंग्रेजों को हरा, सॉरी लॉर्ड क्लाइव ने किसको हराया था, तो सिराजुद्दौला को हरा करके अंग्रेजी शासन की नींव डाली। और उसके बाद फिर से क्या हुआ कि आपका मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के नवाब शाह आलम द्वितीय, तीनों की संयुक्त सेना फिर दोबारा चढ़ाई करती है अंग्रेजों के साथ सत्रह सौ पैंसठ में, ठीक है, सॉरी सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। फिर आपका आगे तो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना हुई। तो सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि होती है, ठीक है।
और उसके तहत बंगाल में क्या हो गया, द्वैध शासन, यानी दीवानी व्यवस्था अंग्रेज के पास रहेगी और प्रशासनिक व्यवस्था किसके पास रहेगी, फौजदारी वाला प्रशासनिक, वो वहां के बंगाल के नवाब के पास रहेगी, ठीक है, मीर जाफर के पास। तो लॉर्ड क्लाइव द्वारा की गई भारत में रैयतवारी प्रथा थॉमस मुनरो ने प्रारंभ की थी और अंग्रेजों ने रैयतवारी मद्रास प्रेसिडेंसी और बम्बई प्रेसिडेंसी में लागू किया था, ठीक है। तो यहाँ पे अब आ जाइए दीवानी व्यवस्था जो सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि के तहत जो लागू किया गया था, तो उसमें बहुत सारी नीतियां बनाई गई थी, खास करके भू राजस्व नीति जो बना था उससे रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसको भी हम लोग एक नजर दे लेते हैं। यहां तक क्लियर है? यहां तक किन्हीं को कोई दिक्कत भी है? नो सर मतलब क्लियर, क्लियर नहीं है कि क्लियर है? द्वैध शासन मतलब देखिए आपको हमने पहले बताया ना कि अंग्रेज केवल शासन नहीं कर रहे थे, बंगाल के नवाब बना करके शासन करवाता था ना, कठपुतली बना करके, और कठपुतली बना था पहले मीर जाफर, लेकिन ये जब उसके मांग की पूर्ति नहीं कर पाए तो अंग्रेजों ने इसी का दामाद था मीर कासिम, उसको बनाया। मीर कासिम चालाक था, वो सोच रहा था बन करके अंग्रेज को ही मारपीट के भगा देंगे। जब इसने मुंगेर में अपनी राजधानी बदली, मुर्शिदाबाद से मुंगेर लाया, साथ साथ गन फैक्ट्री, गोला बारूद की निर्माण का फैक्ट्री लगाया, लेकिन अंग्रेज बहुत चालाक थे, उनको पता चल गया कि इसकी क्या योजना है। फिर इसने अंग्रेज के साथ युद्ध हुआ यहाँ पे मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच में, ठीक है। उसके बाद उसमें हार होती है संयुक्त सेना, जो दिल्ली के शाह आलम द्वितीय था, अवध का नवाब शुजाउद्दौला, और ये तीनों मिल के अंग्रेजों के साथ लड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसकी हार होती है, फिर इलाहाबाद की संधि होती है। तो इलाहाबाद की संधि जो सत्रह सौ पैंसठ में होता है, तो उसके साथ दिमाग, उसके तहत जो दीवानी व्यवस्था थी, यानी भू राजस्व टैक्स वसूली करने का काम अंग्रेज रखते हैं, और प्रशासनिक इकाई जो शासन को देखना है, सेना वोना की भर्ती करना है, वो कौन कर रहा था, तो मीर जाफर फिर दोबारा बनाया गया था, इसीलिए इसको द्वैत शासन कहते हैं। समझ लग गया आप द्वैत शासन क्या है?
यहां तक किन्हीं को कोई दिक्कत भी है? थोड़ा बहुत ज्यादा गर्मी लग रहा है आज, आज बहुत ज्यादा गर्मी है। चलिए एक भू राजस्व वाला पढ़ा के फिर आज एंड कर देंगे, फिर दूसरे दिन देखेंगे, ठीक है। चलिए अब भू राजस्व व्यवस्था के बारे में देखेंगे, ठीक है। भू राजस्व व्यवस्था के बारे में क्या था, भू राजस्व व्यवस्था किस प्रकार से अंग्रेज लोग भूमि के बदले जो टैक्स लेते थे वो क्या था, ठीक है। तो वो देखिए यहाँ पर सबसे पहले समझेंगे। ऐसे पूछेगा वो दो तीन ही प्रश्न इसमें बार बार पूछता है। अस्थायी बंदोबस्त जिसको हम जमींदारी प्रथा कहते हैं वो कितने क्षेत्र में था, तो 19 प्रतिशत। सबसे ज्यादा रैयतवारी व्यवस्था थी इक्यावन प्रतिशत में, और थर्ड नंबर था महालवारी व्यवस्था। ये तीनों व्यवस्था अंग्रेजों के द्वारा चलाए गए थे। क्यों? तो टैक्स वसूली करने के लिए, जमीन पे जो भू राजस्व था उसको वसूली करने के लिए। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि उसने भू राजस्व क्यों लगाया या उसको हम अस्थाई बंदोबस्त क्यों कहते हैं। तो देखिए क्या हुआ कि अंग्रेजों को लगा कि ज्यादा जब उपजता था तो अंग्रेज लोग ज्यादा, पहले क्या था कि जैसा उपजेगा मुगल समय में भी तो उसके एक चौथाई या एक बटे छठा भाग जो भी हो वो ले लेता था, और अलाउद्दीन खिलजी तो 50 परसेंट तक ले लेता था। दो केजी उपजा तो एक केजी दो, मुगल सत्ता जो था सल्तनत काल में, ठीक है, तो उसको देना होता था। लेकिन आने वाले समय में वन फोर्थ या जो भी हो, वन बटे सिक्स ऐसे मानक सही था, स्टैंडर्ड था, जो भी हो तो वो था। लेकिन अंग्रेजों के समय में क्या हुआ कि अंग्रेजों ने इसको अस्थायी कर दिया। अंग्रेजों को लगा कि ऐसे क्या होता है कि ये लोग किसान लोग ढंग से खेती नहीं करते, क्योंकि उनको लगता है कि इतना तो हमको टैक्स के रूप में ही दिया देना पड़ता है। तो उसने क्या क्या फिक्स कर दिया, आप कितना भी उपजाइए वो आपका हुआ, हमको बस एक फिक्स रकम जो है वो आपको देना होगा, ठीक है। तो वहां पे फिक्स कर दिया गया, तो इसीलिए हम बोलते हैं अस्थाई बंदोबस्त, ठीक है। देखिए ब्रिटिश शासन के दौरान ब्रिटिश शासन के दौरान भू राजस्व व्यवस्था ही अंग्रेजों के आर्थिक आमदनी का स्रोत था। इस उद्देश्य की पूर्ति अंग्रेजों ने भारत के विभिन्न क्षेत्रीयता एवं भिन्नताओं के आधार पर इसको तीन भागों में बांट दिया था। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरीके से ये जो भू राजस्व लेता था। अब क्या था बंदोबस्त की तरीका, वो देखिए, अति महत्वपूर्ण है, अच्छे से समझिएगा। सबसे पहला पार्ट था बिहार बंगाल में, वो जमींदारी प्रथा थी। सारी जमीनें जमींदार के अंदर कर दी गई और जमींदारी, जो जमींदार था उनका काम था टैक्स वसूली करके जो उसका लगभग एक बटे ग्यारह भाग रखता था और दस बटे ग्यारह भाग जो है वो अंग्रेज को देता था। ठीक है, तो यही था अस्थायी बंदोबस्त जो कि फिक्स कर दिया गया था कि इतना उसको देना होगा। ठीक है, मालगुजारी। इस व्यवस्था की शुरुआत सत्रह सौ तिरानवे में तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। अति महत्वपूर्ण लाइन है। अगर पूछे कि अस्थाई बंदोबस्त या जमींदारी प्रथा दोनों एक ही है, इसी को इस्तमरारी पर, पर इस्तमरारी इस्तमरारी, ठीक है, इस्तमरारी इस्तमरारी प्रबंध भी कहते हैं। जमींदारी भी एक ही चीज है, जमींदारी व्यवस्था बोले चाहे अस्थाई बंदोबस्त बोले चाहे इस्तमरारी, तीनों एक ही चीज है। इस व्यवस्था की शुरुआत सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में तो किसने किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था, खास करके बिहार, बंगाल, उड़ीसा, जो पूर्वी भारत था, उत्तर प्रदेश और वाराणसी, और कुछ पार्ट दक्षिण का जैसे उत्तरी कर्नाटक में लागू किया गया। तो मेन बात याद रखिएगा, ये पूर्वी भारत खास करके बिहार, बंगाल, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और जो पूर्वी यूपी का भी पार्ट वाराणसी तक और कर्नाटक का उत्तरी भाग में इसको लागू किया गया था, तो ये याद रखिएगा। और इस व्यवस्था के तहत भारत के मात्र 19% क्षेत्र पे ही ये लागू किया गया था। तो ये पूछ सकता है कि कब लागू किया गया था, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। लॉर्ड कॉर्नवालिस का इसे शासनकाल सत्रह सौ छियासी से ही रहता है, लेकिन अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस के ही द्वारा लागू किया गया था, ये याद रखिएगा। और यह भारत के कितने भाग में, तो 19% क्षेत्र में लागू किया गया था। अति महत्वपूर्ण लाइन है। अब आते हैं नेक्स्ट। देखिए, मेहनत तो करना ही पड़ता है और चिराग तले अंधेरा होता है। देखिए, हम आपके लिए जल रहे हैं, यहाँ आपको रोशनी दे रहे हैं, ठीक है। ये दिखाई नहीं दे रहा तो देखिए अच्छे से, रुकिए हम दिखाते हैं।
अब दिखाई दिया, बस उसको हमने मैप बना दिया। इक्यावन प्रतिशत रैयतवारी, उन्नीस प्रतिशत जमींदारी और तीस प्रतिशत आपका महालवारी, ठीक है, जिसमें हमने जमींदारी वाला बता दिया, अस्थायी बंदोबस्त वाला। अब बचा हुआ है रैयतवारी और महालवारी, ठीक है। अब देखिए जो जमींदारी प्रथा में क्या था कि सरकार को नवासी प्रतिशत यानी दस बटे ग्यारह भाग देना होता था जमींदार को, ठीक है। लेकिन जमींदार बड़ी चालाक थे, अंग्रेजों को देते नहीं थे इतना, लेकिन वो किसानों से जबरदस्ती वसूली कर लेते थे और उल्टा करते होंगे। अंग्रेज को बहुत कम मिलता था, इसीलिए तो वो बार बार चेंज कर रहा था, उसको यहाँ के बारे में समझ में ही नहीं आता था। तो सच्चाई तो ये है कि अंग्रेजों से कहीं ज्यादा भारतीयों को भारतीयों ने ही लूटा था, खास करके जो उस समय अभिजात वर्ग जो थे, जमींदार वर्ग, उन्होंने भी बहुत ज्यादा किसानों का शोषण किया अंग्रेज से कहीं ज्यादा, ये भी बात सच्चाई है। तो दस बटे ग्यारह भाग इनको देना होता था अंग्रेज को और एक बटे ग्यारह भाग खुद को रखना होता था। लेकिन चूंकि अंग्रेजों को यहाँ के बारे में उतनी नॉलेज नहीं थी, क्या उपज है नहीं है, तो यहाँ पर जमींदार लोग चालाकी करते थे, जिस कारण से बार बार अंग्रेजों को अपनी भूमि जो राजस्व नीति थी वो बदलनी पड़ती थी और उनको नुकसान लगता था कि इनकम हो ही नहीं रहा है, तो मेन इनकम तो ये जो बैठे हुए थे यही ले लेते थे। चलिए, स्वामित्व, जमींदार को भूमि का मालिक मान लिया गया और पर वह भूमि स्वामी तभी तक था जब तक वह कर समय पर अदायगी करता रहा, अन्यथा सूर्यास्त का कानून के तहत उनकी भी जमीन नीलाम कर दी जाती थी। तो सबसे बड़ी बात यह भी था कि अंग्रेज जानता था कि जमींदार को ऐसे छोड़ देंगे तब तो ये कुछ नहीं देगा, तो उसने एक कानून भी बना रखा था और इसी कानून के तहत आपका जो थे वीर कुंवर सिंह, उनकी जमीन नीलाम हो गई। तो कुछ जमींदार सही भी थे जो किसानों के हितैषी थे, तो वो क्या होता था, जबरदस्ती किसानों से ले नहीं पाते थे, लेकिन मैक्सिमम जमींदार वसूली कर लेते थे। तो सूर्यास्त यानी शाम तक का टाइम होता था, जो भी उसका नवासी प्रतिशत है, दस बटे ग्यारह भाग, वो पहुंचाना होता था अंग्रेजों के पास। अगर जो जमींदार नहीं पहुंचा पाए तो उनकी जो जमीनें थी, जो उनके अंदर जमीनें था, जो वो जिसपे वो टैक्स वसूली करते थे, तो उनकी जमीनें नीलाम करके दूसरे जमींदार को दे दी जाती। तो ये अति महत्वपूर्ण है, सूर्यास्त का कानून के बारे में आप लोग समझ गए। जमींदारों से अपेक्षा की गई कि वे काश्तकारों को पट्टा जारी करेंगे, पर अनेक जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किया क्योंकि इस पर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था। अंग्रेज लोग किसानों को जमीन देने की बात करते थे जमींदारों को, लेकिन जमींदार लोग किसानों को यहाँ पे पट्टा जारी नहीं करते थे, वो खुद ही वहां पर खेती करवा करके ज्यादा से ज्यादा वसूली करने का काम करते थे। अब देखिए, प्रभाव क्या था जमींदारी व्यवस्था का? कि राजस्व की अस्थायी स्रोत की स्थापना हो गई। सरकार को अब किसान को अनाज हो नहीं हो उससे कोई मतलब नहीं, उसको उसको फिक्स हो गया कि इतना रुपया उसको इस जमीन का मिलेगा, चाहे जमींदार पहुंचाए और जमींदार को किसान पहुंचाएगा, चाहे जैसे पहुंचाए। वसूली में वसूली में बचत जमींदार के रूप में एक अस्थायी सामाजिक आधार वाले समर्थक वर्ग की प्राप्ति हो गई। अब एक वर्ग उसको मिल गया, किसको? अंग्रेजों को, जो अब वह काले शरीर में गोरे दिमाग वाला व्यक्ति बन चुका था, यानी वो भारतीयों को अब शोषण करने में मदद पहुंचाएगा, ठीक है, अंग्रेजों को मदद पहुंचाने का काम करेगा। क्योंकि अब अंग्रेज का एक बहुत बड़ा समर्थक वर्ग, चूंकि बहुत ज्यादा इनकम का बहुत बड़ा भाग जो है जमींदार लोग रख रहे हैं, तो ये अंग्रेजों का समर्थन करेंगे और ये नहीं चाहेंगे कि अब अंग्रेज भारत छोड़ करके जाए, क्योंकि ये जब तक रहेगा तब तक वो मलाई वो भी खाएंगे और कुछ मलाई अंग्रेज को भी देंगे खाने के लिए। तो ये बात था, ठीक है। अब जमींदार लाभ तो हुआ, पर संपत्ति अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे, सूर्यास्त का कानून सत्रह सौ चौरानवे आदि द्वारा जमींदारों के भी अधिकारों पर कई प्रतिबंध लगा दिए गए। अंग्रेज इतना भी तो बेवकूफ नहीं था कि केवल आप ही को जो है खाने देगा, जमींदारों को ही। वो तरह तरह के कानून बना करके इसको कंट्रोल करने का प्रयास किया। देखिए करंट अफेयर्स का जो क्लास होता है जब भी होगा हम नोटिफिकेशन दे देंगे और पहले दे देते हैं आपको, दिन में ही व्हाट्सएप पे भेज देते हैं कि आज शाम में क्या होने वाला है, नोट्स भी भेज देते हैं, पढ़ लीजिए, विद्वान बन जाइए भर दिन में। उसके बाद क्लास में आप कुछ पूछ भी सकते हैं, दे भी सकते हैं। इसलिए करंट अफेयर्स का क्या चिंता कर रहे हैं, जो अभी सामने रहता है वो तो आप लोग पढ़ते नहीं है। अभी पढ़ाएंगे ये तो कोई बोलेंगे सर हिंदी कब होगा, सब होगा, टेंशन नहीं लीजिए, एक ही शरीर है ना, क्या चाहते हैं। एक तो इतनी गर्मी पड़ रही है, पसीना पसीना हो रखे हैं, फिर भी आपको दे रहे हैं। तो उधर से कोई लिखते हैं करंट अफेयर्स कब होगा, कोई पूछते हैं हिंदी कब होगा, कोई पूछते हैं, सब होगा, समय के अनुसार सब होगा। जो हो रहा है सामने उसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इस बंदोबस्त के लागू होने से कानूनी विवादों की प्रकृति में बढ़ोतरी देखी गई, जिसका कारण था अनेक मध्यस्थ विवादित भूमि। चलिए अब मामला खत्म कीजिए भूमि अस्थायी बंदोबस्त का। अब आइए रैयतवारी के बारे में जानते हैं। रैयत मतलब होता है किसान। जब अंग्रेजों को लगा कि जमींदार लोग बहुत ज्यादा यहाँ पे काम कर रहे हैं, शोषण कर रहे हैं, तो जो बीच वाले जमींदार वर्ग था उसको समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया कि डायरेक्ट अब किसान से वसूली करने का काम करेंगे। तो रैयतवारी मतलब रैयत, किसानों से डायरेक्ट अब सारा जो भी टैक्स होगा वो खुद लेंगे, अंग्रेज लेंगे। लेकिन यह किसानों के लिए और भी खतरनाक हो गया। क्यों खतरनाक हो गया? क्योंकि जमींदार कुछ भारतीय थे तो कुछ भावनाओं को समझते भी थे भारतीय किसानों का, लेकिन जब अंग्रेज आए तो ये तो एकदम क्रूर थे, डायरेक्ट इनकी जमीनें ही नीलाम कर देते थे, मौका ही नहीं देते थे। तो जिस कारण से यहाँ पे रैयतवारी बहुत ज्यादा परेशान किया किसानों को। देखिए क्या है, तो इस बंदोबस्त के तहत बिचौलिए को समाप्त कर सीधे उत्पादन से जुड़े किसानों को बंदोबस्त करने पर जोर दिया गया। सर्वप्रथम सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में कर्नल रीड ने बारह महल जिले तमिलनाडु, टीएन फॉर तमिलनाडु, बारह महल जिला है तमिलनाडु में, वहां पर रैयतवारी व्यवस्था का आरंभिक प्रयोग किया। आगे चल करके 1820 ईस्वी में मुनरो ने इसे मद्रास प्रेसिडेंसी में लागू किया। तो सर्वप्रथम इसको लागू करने वाले कौन व्यक्ति थे? तो सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में ही कर्नल रीड ने तमिलनाडु के बारह महल जिले में इस व्यवस्था को लागू किया था। और आगे चल करके 1820 में मुनरो, याद रखिएगा अति महत्वपूर्ण है, मुनरो ने, आपके पास नोट्स है, अगर यहाँ थोड़ा कम भी दिखाई देता है तो ज्यादा परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं है, इसीलिए हमने व्हाइट में भी दे दिया है, अच्छे से प्रिंट करवा लीजिए और सामने रख के पढ़ा कीजिए, ठीक है। इसके अलावे पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग के कुछ हिस्सों में लागू किया गया। तो कौन कौन सा हिस्सा हुआ? तो मद्रास प्रेसिडेंसी, पूर्वी बंगाल, असम के क्षेत्रों में इसको लागू किया गया। और अठारह सौ पचासी ईस्वी में बंबई प्रेसिडेंसी में भी एल्फिस्टन द्वारा इसको लागू किया गया। यानी सबसे ज्यादा भारत में अगर किसी भूमि अस्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया था तो वो था आपका कौन सा? तो रैयतवारी, जो कि इक्यावन प्रतिशत भाग पर इसको लागू किया गया था। विशेषता देखिए, किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार को जाएगा, सरकार रैयतों को पट्टा देती थी, रैयत मतलब किसान, पट्टा देना मतलब जमीन देना। कर लगाने से पूर्व भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था और मूल्य निर्धारण किया जाता था। सैद्धांतिक रूप से भू राजस्व दर एक बटे दो भाग रखी गई, हालांकि व्यवहारिक रूप से उससे भी कहीं ज्यादा था। यानी आधा जमीन का जो भाग था वो किसान का डायरेक्ट अब अंग्रेज ही ले लेते थे। प्रभाव, इससे किसानों की दुर्गति हुई। अस्थायी बंदोबस्त में जहां जमींदारों के रैयत थे, बिचौलियों के द्वारा भी इनका शोषण हुआ। अब क्या हुआ कि अब डायरेक्ट अंग्रेज लोग ही शोषण करने लगे। तो मामला आप खत्म कीजिए, इसको भी, रैयतवारी को भी जाने दीजिए। अब पहुंचिए आप लोग महालवारी पर। महालवारी, महाल मतलब होता है गांव का मुखिया, ठीक है। देखिए, इस व्यवस्था के तहत भूमि बंदोबस्त का आधार महाल गांव को बनाया गया, यानी एक गांव का एक मुखिया बना दिया गया प्रधान, और वही पूरे गांव के किसानों का टैक्स वसूली करके अंग्रेजों को देता था। तो महाल इसीलिए नाम है क्योंकि महाल मतलब गांव को कहा जाता था, पूरे गांव का टैक्स एक साथ होगा। ऐसा इसलिए किया गया, कोई अगर किसान देने के लिए मतलब नहीं दे पा रहा है तो उसके दूसरे जो किसान है वो मदद करके दे देंगे, फिर अगले बार वो उसको दे देता था, उससे जमीनें नीलाम नहीं होती थी, ठीक है। इस व्यवस्था भूमि का आधार महाल गांव को बनाया गया। इसमें सामूहिक उत्तरदायित्व का निर्धारण किया गया। यही चीज हमने अभी समझा, सामूहिक उत्तरदायित्व। पूरे गांव मिला के जैसे 500 टैक्स होता है तो पूरा गांव मिला करके दे दीजिए, अगर किसी को टैक्स नहीं दे पाता तो वो अगले बार दे देगा, लेकिन उस बार सब मिल करके अपना दे देते थे, जिससे पूरे ग्राम समुदाय के प्रतिनिधि के बाद के साथ बंदोबस्त होता था। एक प्रकार से यह जमींदारी व्यवस्था का ही संशोधित रूप था। इसका प्रमुख कारण वहां की भौगोलिक परिस्थितियां थी, जहां लंबे लंबा समय से ग्राम समुदायों का व्यापक प्रभाव था। इनका संचालन सामूहिक तरीके से होता था। इस व्यवस्था का आरंभ में हॉल्ट मैकेंजी द्वारा पश्चिमोत्तर भारत में लागू किया गया था। तो याद रखिएगा, किसके द्वारा महालवारी व्यवस्था की शुरुआत हुई, तो याद रखिएगा हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा। किसके द्वारा? तो हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा। मार्टिन बर्ड ने उत्तर भारत में भी कई क्षेत्रों में इसको लागू किया। ब्रिटिश भारत का लगभग 30% भाग, खास करके पंजाब, जो मध्य प्रांत यानी आपका मध्य प्रदेश, यूपी और दक्कन, दक्कन मतलब दक्षिण भारत के कुछ जिले शामिल थे। यहाँ लगान दर दो बटे तीन था, यानी छियासठ प्रतिशत। बाद में बेंटिक ने इसको 60 से 50 प्रतिशत कर दिया था, लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो ये बस ये याद रखिएगा। तो ये आपका तीनों जो है भूमि अस्थायी प्रबंध जो अंग्रेजों के द्वारा किया गया था, हमने अच्छे से क्लियर कर दिया। प्रभाव कंपनी को तो इससे लाभ हुआ, पर साथ ही कई क्षेत्रों में महाल के प्रतिनिधि शक्तिशाली होने से क्षेत्रीय विद्रोहों को भी बल मिला। इस प्रकार हम पाते हैं कि अंग्रेजों ने विभिन्न भू राजस्व नीतियों के माध्यम से भारतीय किसानों का आर्थिक दोहन किया, जिससे किसानों की स्थिति दयनीय हो गई और वो अंग्रेजों का विरोध करने लगे तथा आगे चल करके कई किसान आंदोलन देखने को मिला भारतीय इतिहास में। तो ये यहाँ तक आपका कंप्लीट हो गया। इससे ज्यादा आज हम समर्थ नहीं हैं आपको पढ़ाने में, बहुत ज्यादा गर्मी है, ठीक है, और आप लोग भी अनुभव कर रहे होंगे, क्योंकि आप लोग तो घर में बैठे हैं, लेकिन हमें लाइट जो आप देख पा रहे हैं डिजिटल बोर्ड पे, तो वो बहुत ज़्यादा लाइटिंग के कारण होता है, तो लाइट का भी गर्मी मुझे सहन करना होता है, ठीक है। बिचौलिया बीच वाला व्यक्ति, जैसे दलाल कह सकते हैं, ब्रोकर। आज इतना ही रहने देते हैं, बाद बाकी उम्मीद करते हैं कि आप लोग को समझ में आ गया होगा और आप लोग जो है इसको एक बार फिर से रीड कर लीजिएगा। यही सब क्वेश्चन जिसको घेरा लगाते हैं या बताते हैं वही सब क्वेश्चन बार बार पूछता है। तो MODERN HISTORY में इससे ज़्यादा आपको एक आध टॉपिक एक दिन और चलेगा MODERN HISTORY का थ्योरी का पार्ट, एक या दो क्लास, उसके बाद कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उम्मीद कीजिए कि इसी में से आप बार बार पूछे 1680 में क्या हुआ था सर, तो क्या हुआ था, बहुत सारी घटनाएं होती है। 1680 में क्या हुआ था, ऑप्शन दीजिएगा तभी ना बताएंगे कौन सी घटना का आप जिक्र कर रहे हैं।
मुझे उतना याद नहीं आ रहा है कि 1680 में क्या हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी का इंड हुआ था क्या? ईस्ट इंडिया कंपनी का इंड नहीं तो ईस्ट इंडिया कंपनी तो आगे तक शासन किया है। सत्रह सौ सत्तावन में तो ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ ही युद्ध हुआ था। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।